आज के इस वीडियो में आपको एक फॉल्टी Calculator बनाना है। मैं आप लोगों को एक एक्सरसाइज देने वाला हूं जिसमें मैं आप लोगों को फॉल्टी Calculator एक्सप्लेन करूंगा कि किस तरह का इनपुट लेकर किस तरह का आउटपुट आपका Calculator दे और आपको एग्जैक्टली उसी हिसाब से एक फॉल्टी Calculator बनाना है। क्या है एग्जैक्ट क्वेश्चन वो मैं आप लोगों को अभी थोड़ी देर में बताऊंगा, लेकिन आप लोग इस वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में चैलेंज एक्सेप्टेड लिख देना अगर आप लोग प्लान करते हो इसको सॉल्व करने का। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's roll the intro. So guys, आज की एक्सरसाइज जो है वो बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो आपने करना क्या है कि एक फॉल्टी Calculator बनाना है। तो मैं यहाँ पर जल्दी से क्या करूँगा, वीडियो 59 नाम से एक फोल्डर बनाऊंगा। उप्स, मैंने वीडियो 50 के नाम से बना दिया, मैं वीडियो 59 के नाम से बनाना चाहता हूँ, वीडियो 59। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसको खोल लूँगा अपने वी एस कोड से और आपको एक फॉल्टी Calculator बनाना है नोड जे एस की सहायता से। आप लोग बिल्कुल भी index dot H T M L मत बनाना, आप लोग इंडेक्स डॉट जे एस बनाना और इंडेक्स डॉट जे एस बनाकर प्रॉब्लम स्टेटमेंट है कि क्रिएट अ फॉल्टी Calculator. ठीक है, मैं ज़रा कमेंट आउट कर देता हूँ और मैं मल्टी लाइन कमेंट का इस्तेमाल करने वाला हूँ यहाँ पर, ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो, एकदम क्लियर दिखे आप लोगों को जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट है वो। Create a faulty calculator using JavaScript. This faulty calculator does following. It takes two numbers as input from the user, ठीक है, तो यूजर से दो नंबर्स लिए जाएंगे एज एन इनपुट। ठीक है, ये नंबर वन है, ये पहला काम है जो ये फॉल्टी Calculator करेगा। दूसरी चीज़ जो ये फॉल्टी Calculator करेगा वो है कि ये एडिशन की जगह पर करेगा, एडिशन की it performs wrong operations as follows. ठीक है, तो प्लस की जगह पर ये क्या करेगा, प्लस की जगह पर ये माइनस परफॉर्म करेगा, मल्टीप्लाई की जगह पर ये प्लस परफॉर्म करेगा, फिर इसके बाद माइनस की जगह पर ये क्या करेगा कि डिवाइड परफॉर्म करेगा और डिवाइड की जगह पर ये एक्सपोनेंशिएशन जो है वो परफॉर्म करेगा। ठीक है, तो आपको इस तरह का फॉल्टी Calculator बनाना है जो कि गलत आपको जो है, अ, करके देगा। और ये जो गलतियां करेगा ना, ये, ये जो गलती करेगा वो ये करेगा सिर्फ 10% ऑफ द टाइम्स। ठीक है, तो यहाँ पर जो 10% ऑफ द टाइम्स है ये एक कैच है। ठीक है, it performs, it performs, performs wrong operation, uh, 10% of the times. ठीक है, अब क्या मतलब वो इस बात का समझना, ये जो Calculator है कोई भी इंसान अगर यूज़ करता है, ऐसा समझ लो कि एग्जाम हो रहा है, ठीक है, अब आपने एग्जाम में Calculator अलाउ नहीं किया, मान लो, लेट us assume that, ठीक है, अब कहा गया है कि यार एग्जाम में Calculator यूज़ करना नहीं है, लेकिन कोई भी यूज़ करना चाहता है तो उसको Calculator दे दिया जाता है, ये वाला यूज़ कर लो। अब उसे पता नहीं है ये फॉल्टी Calculator है। देखो अगर हमने ये कर दिया तो ऑब्वियस सी बात है दिख जाएगा उसको, वन प्लस वन करेगा वो तो सीधा उसको दिखेगा क्या कि वन माइनस वन हो गया, जो कि ज़ीरो हो जाएगा। वो कहेगा यार कि ये तो सही है कैलकुलेटर, लेकिन हमें करना है कंफ्यूज। तो हमें सिर्फ दस परसेंट ऑफ द टाइम जो है, दस परसेंट की प्रोबेबिलिटी के साथ गलत कैलकुलेशन को परफॉर्म करना है। ये कैसे होगा, कैसे होगा ये, ये कैसे होगा? ये होगा आपका एक रैंडम नंबर को जनरेट करके। आप वन टू हंड्रेड के बीच में एक रैंडम नंबर को जनरेट करो और उस रैंडम नंबर को जनरेट करके आपने क्या करना है कि ये पता लगाना है कि वो दस से बड़ा है या दस से छोटा है। आप वन टू हंड्रेड के बीच में रैंडम नंबर जो है जनरेट करो। अब मैं थोड़ा कॉन्टेक्स्ट इसका आप लोगों को देता हूँ। अगर आप लोगों ने ये नोट्स एक्सेस नहीं किए तो उनको तो कर ही लोगे आप लोग को एक्सेस, बट जस्ट मैं आप लोगों को देना चाहता हूँ। मैं यहाँ पर नोट की जो रैपल है वो खोलने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पर नोट लिखूंगा सबसे पहले और थोड़ा जूम कर लेता हूँ आप लोगों को दिखाने के लिए। अब अगर मैं यहाँ पर लिखूँ ए इज़ इक्वल टू और मैं लिखूँ मैथ डॉट रैंडम, तो आप लोग देखो कि एक रैंडम नंबर जनरेट हो रहा है जो कि ज़ीरो से वन के बीच में है, ठीक है। तो आपको वन टू हंड्रेड के बीच में जनरेट करने की ज़रूरत भी नहीं है। मैं सिंपली ये देख लूँगा कि क्या ये नंबर लेस देन ज़ीरो पॉइंट वन है कि नहीं, ठीक है। तो मैं ये देख लूँगा कि ये ज़ीरो पॉइंट वन से छोटा है कि नहीं, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है। मोस्ट ऑफ द केसेस में ये नहीं होगा क्योंकि दस परसेंट की प्रोबेबिलिटी जो है वो बहुत कम होती है। और यहाँ पर आप देखो ये यहाँ पर गलत परफॉर्म कर देता कैलकुलेटर, गलत कैलकुलेशन कर देता अगर कोई भी इसको इस्तेमाल करता तो, ठीक है। तो यही करना है हमको, एक फॉल्टी कैलकुलेटर बनाना है। तो आप लोग इस फंक्शन का प्रयोग करो और इफ एल्स का प्रयोग करो और एक फॉल्टी कैलकुलेटर बना के दिखाओ यार मुझे। आ, मैं वेट कर रहा हूँ आप लोगों का। ऑलरेडी मैंने आप लोगों को बता दिए हैं काफ़ी चीज़ें। अब आप लोगों को जो ये प्रैक्टिकल इन्फॉर्मेशन है इसको आपकी मैं टेस्ट करना चाहता हूँ, तो जल्दी से चैलेंज एक्सेप्टेड हो सब लोग लिख ही देना और अपना सॉल्यूशन पोस्ट कर देना, क्योंकि जो भी करेगा सॉल्व उसको मैं देने वाला हूँ शाउट आउट। अगर आप लोगों ने अभी तक ये Playlist एक्सेस नहीं करी तो यहाँ क्लिक करके एक्सेस करें, यहाँ क्लिक करके इसको सेव करें और यहाँ क्लिक करके बुकमार्क होता है, अगर नहीं करा है तो कर लेना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.